तो भैया ये देखो सीएनजी के अंदर आपको बूट स्पेस भी मिल जाता है, जो कि कमाल भाई सिर्फ टाटा ने किया है। बाकी दो आपको सिलेंडर भी दिए गए हैं इस गाड़ी के अंदर, जो कि ये रहने वाले हैं सीएनजी के। और इस गाड़ी के अंदर आपको सिंगल ईसीयू भी मिलता है, जिसकी वजह से सीएनजी के अंदर पिकअप ऑफ पावर आपको पेट्रोल वाली ही महसूस होने वाली है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सुमित कटारिया। भाई सामने आप ये गाड़ी देख रहे हैं, ये है Tata Punch cng के अंदर ये गाड़ी आ गई है और बेसब्री से इस गाड़ी का इंतज़ार था, क्योंकि भाई जो टेक्नोलॉजी टाटा सीएनजी के अंदर लेके आई है ना, वो भाई मारुति भी नहीं लेके आई, ना ही अपना हुंडई लेके आई। क्योंकि भाई हमें जो है ना एक चीज़ कॉम्प्रोमाइज़ करनी पड़ती थी, और वो चीज़ क्या है सबसे पहले वो ही दिखा देता हूँ आपको। तो भाई ये देखो, सीएनजी के अंदर आपको बूट स्पेस भी मिल जाता है, जो कि कमाल भाई सिर्फ टाटा ने किया है। अब आपको ना यार, जब भी आप सीएनजी वेरिएंट लोगे तो आपको एक टेंशन नहीं रहने वाली कि भैया हमें बूट स्पेस कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। इस गाड़ी के अंदर आपको अच्छा खासा बूट स्पेस मिल जाता है। 210 लीटर का आपको बूट स्पेस दिया गया है इस गाड़ी के अंदर। बाकी दो आपको सिलेंडर भी दिए गए हैं इस गाड़ी के अंदर, जो कि ये रहने वाले हैं सीएनजी के। थर्टी प्लस थर्टी लीटर के आपको जो सीएनजी के टैंक दे रखे हैं, जो कि कंबाइन होकर सिक्सटी लीटर का रहने वाला है। तो कहीं ना कहीं आपको जो बारह किलो का सिलेंडर मिल जाएगा। आठ से नौ के जी जो है इसके अंदर सीएनजी आ जाएगी। बाकी पार्शियल ट्रे भी आपको मिल जाती है, तो आप छोटा मोटा सामान आप रख सकते हो। मतलब आप खुद ही देखो यार, तीन बैग अपने आप आराम से रख सकते हो, छोटा मोटा सामान अपना यहाँ रख सकते हो। तो भैया नो कॉम्प्रोमाइज़ कार है, क्योंकि भाई देखो सीएनजी मिल जाती है तो आपको माइलेज की कोई टेंशन नहीं, ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है तो भाई अच्छे खासे उबड़ खाबड़ रस्तों से निकाल सकते हो, ठीक है। एसयूवी वाला पूरा फील मिलता है इस गाड़ी के अंदर, क्योंकि माइक्रो एसयूवी है। और प्राइस की अगर मैं बात करूं तो वो अभी आप मैं आगे बताऊंगा, ठीक है। प्राइस और वेरिएंट के बारे में अभी मैं आगे बताऊंगा। तो भाई ये जो कमाल किया ना भाई टाटा ने, मेरा भी दिल जीत लिया। मतलब कहीं ना कहीं यार हम फैमिली के साथ जाते हैं ना, तो अपना जो लगेज हो ही जाता है, बट इस गाड़ी के अंदर भाई कोई दिक्कत नहीं, अच्छा खासा आपको बूट स्पेस मिल जाता है। ऊपर आपको इंसुलेशन दी गई, जिसकी वजह से भाई कोई पार्ट एक्सपोज नहीं है। तो इसे करते हैं बंद और फ्रंट लुक से स्टार्ट करते हैं इस गाड़ी के। तो यहाँ पर आपको जो है कुछ लुक ये मिलता है। मतलब ये गाड़ी जब से लॉन्च हुई है ना, टॉप टेन की लिस्ट में हमेशा से रही है, और अब तो भाई क्या पता टॉप फाइव की लिस्ट में आ जाए, क्योंकि भाई अच्छे खासे आपको जो इसके अंदर फीचर्स प्लस आपको जो सीएनजी के अंदर बूट स्पेस भी मिल जाता है। वेरिएंट की बात करूं, एडवेंचर रिदम वेरिएंट है। आठ लाख बीस हज़ार रुपये की आपको जो एक्स शोरूम मिलती है ये गाड़ी। मैं हूँ फिलहाल श्री वासु Meerut के अंदर, तो बेस्ट प्राइस के लिए आप कांटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे अच्छे खासे नंबर वो punch खड़ी भी है, एक ये खड़ी, एक ये खड़ी भी, और अपना ये खड़ी ये है। तो आपको गाड़ी जल्दी भी डिलीवर हो जाएगी, और अगर आप मेरा नाम लेते हैं तो आपको छोटा मोटा डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो जल्दी से बुक करिए और डिस्क्रिप्शन में जो है आपको डीलरशिप का नंबर मिल जाएगा, ठीक है। तो भाई फ्रंट लुक इस गाड़ी को कुछ ये दे रखा है। यहाँ पर आपको जो है डीआरएस मिलती है, बट ये पार्किंग बल्ब दे रखा है, ठीक है। यहाँ पर आपको इंडिकेटर, नीचे आपको जो है हेडलैम्प्स मिलते हैं बम्पर के अंदर, जो कि रिफ्लेक्टर के अंदर रहने वाले। यहाँ आपको जो है भाई फॉग लैम्प्स नहीं मिलते, बट आप एक्सेसरी तौर पर लगवा सकते हैं। हाउसिंग आपको मिल जाती है, टायर पैटर्न डिजाइन दे रखा है, डुअल टोन आपको बम्पर मिलता है, जिसकी वजह से पूरा आपको एसयूवी वाला फील आता है। और जब आप उसको गाड़ी को चलाते हैं ना तो आपको बोनट भी दिखाई देता है, इसके जो एजेस है ना वो, जिसके से ऑल ओवर ना भाई अच्छा खासा फील होता है। बाकी यहाँ अगर मैं बात करूँ तो भाई ये जो है अपना टाटा का लोगो दे रखा है क्रोम के अंदर, टायर पैटर्न डिज़ाइन यहाँ मिल जाता है और पियानो ब्लैक फिनिश में आपको ग्रिल मिलती है। ये जो वेरिएंट है ना एडवेंचर रिदम, ये पेट्रोल के अंदर तो most value for money variant है, बट आपको सीएनजी के अंदर ना अच्छा खासा वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है। कहीं ना कहीं ये ऑन रोड Meerut के अंदर नौ लाख दस हज़ार तक ये पड़ जाएगा। बाकी एक्यूरेट के लिए आप जो है डिस्क्रिप्शन नंबर दिया गया, बेस्ट प्राइस के आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। ज़रूरत के फीचर्स और एक दो आपको प्रीमियम फीचर्स सब मिल जाते हैं इस गाड़ी के अंदर। यहाँ आते हैं साइड लुक पे, तो यहाँ पर आपको जो है सिक्सटीन इंच के, सिक्सटीन इंच के या फिफ्टीन इंच के हैं भाई, मैं भी देख लूँ एक बार। हाँ फिफ्टीन इंच के आपको जो है व्हील साइज दे रखा है, one eighty five seventy R fifteen, C eight के टायर मिल जाते हैं। ब्लैक कलर के आपको जो है व्हील कवर ऑफर करेगा। यहाँ पर आपको शॉकर्स जो है ट्विक करे गए हैं सीएनजी के हिसाब से। क्लैडिंग आपको मिल जाती है जो कि यहाँ और अपना जो यहाँ की साइड रहने वाली है। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करूँ, 187 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है, जिसकी वजह से भाई कोई टेंशन नहीं, माइलेज की कोई टेंशन नहीं, ग्राउंड क्लियरेंस की कोई टेंशन नहीं, भाई कहीं से भी कुदा दो, कहीं से भी दौड़ा दो इस गाड़ी को। अब अब तो मज़े ही आने वाले हैं। बाकी इसके अंदर आपको सनरूफ नहीं मिलती, वो top end complete Dazzle S variant के अंदर मिल जाती है। इलेक्ट्रिकल एडजस्ट है वो ओ मिलते हैं आपको, बॉडी कलर ओ दे रखे हैं। यहाँ पे आपको जो इंडिकेटर 90 डिग्री एंगल्स डोर मिलते हैं, जो कि इस सेगमेंट में किसी गाड़ी के अंदर नहीं आते, मतलब बूट स्पेस भी नहीं आता और इस ये भी नहीं आते, ठीक है। तो 90 डिग्री एंगल्स आपको चारों ही डोर मिलते हैं, जो कि ये वाला भी अपना रहने वाला है। ए पिलर आपको बॉडी कलर, बी पिलर ब्लैकआउट और सी पिलर भी आपको जो ब्लैकआउट रहने वाला है। शार्क फिन एंटीना आपको जो है इसके सनरूफ वेरिएंट पे मिलेगा, बाकी आपको पावर एंटीना ही मिलता है। रियर लुक इस गाड़ी को कुछ ये दे रखा है, अभी जो है सीएनजी नोजल पे भी हुआ है, ठीक है। पहले सीएनजी का नोजल ही दिखा देता हूँ आपको, छोड़ो उसके बारे में, अब रियर लुक के बारे में हम आगे बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ जो है आपको सीएनजी का नोजल मिलता है, माइक्रो स्विच आपको दे रखा है। पेट्रोल की कैपेसिटी थर्टी सेवन लीटर की, थर्टी प्लस थर्टी लीटर के आपको जो है सीएनजी के टैंक मिल जाते हैं, ठीक है। तो भाई ये कुछ रहने वाला, इसको थोड़ा सा एक्सटेंड करा गया है, थोड़ा सा बड़ा करा गया है फ्यूल लीड को, जिसकी वजह से भाई आप देख सकते हैं काफ़ी जो बड़ा मिल जाता है। और नॉर्मल पेट्रोल वेरिएंट में थोड़ा छोटा आता है, वो आपको मैं दिखा दूंगा। रियर लुक इस गाड़ी को चाहिए दे रखा है, आपको एलईडी लैम्प्स नहीं मिलते, हेलोजन ही मिलते हैं। रिवर्स लैम्प आपको यहाँ मिलता है, इंडिकेटर आपको यहाँ मिलता है, टायर पैटर्न डिज़ाइन मिल जाता है। रियर डिफॉगर वाइपर आपको नहीं मिलता है इसके अंदर, हाई रूफ स्टॉप लैम्प आपको मिल जाता है और अपना स्पॉइलर भी नहीं दिया रखा। रिवर्स कैमरा आपको मिल जाता है जो कि गाइडलाइन के साथ में आता है। पंच की बैजिंग स्पेसिंग के साथ में आईसीएनजी की बैजिंग, दो पार्किंग सेंसर और दोबारा से बोलते हैं खुल जा सिम सिम।
तो भाई सीएनजी के साथ बूट स्पेस भी आपको मिल जाता है। मतलब यार दोबारा से एक बात मैं बोलूँगा, ये गाड़ी जो चीज़ ऑफ़र कर रही है ना इस सेगमेंट में और कोई गाड़ी नहीं करी। जैसे कि देखो आपको इस गाड़ी के अंदर अच्छा खासा बूट स्पेस मिल जाता है सीएनजी के अंदर, जिसकी वजह से हमें कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करनी पड़ती है ना ही कोई ट्रिप ना ही कोई अपना बंदा, क्योंकि जब भी हम सीएनजी गाड़ी को लेके जाते हैं ना, एक ना एक बंदा भाई घर पे छोड़ना पड़ता है, क्योंकि भाई अपना बैग कहाँ रखेंगे। तो भाई अपने फाइव सीटर गाड़ी ना थ्री सीटर और फोर सीटर हो जाती है। ये चीज़ मैं सही कह रहा हूँ, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, ठीक है। फाइव स्टार रेटिंग का स्कोर किया है इस गाड़ी ने ग्लोबल एनकैप में, और इस गाड़ी के अंदर आपको सिंगल ईसीयू भी मिलता है, जिसकी वजह से सीएनजी के अंदर पिकअप ऑफ पावर आपको पेट्रोल वाली ही महसूस होने वाली है। खैर यहाँ पे दोबारा ही आ जाते हैं। यहाँ पर आपको जो दो सिलेंडर मिल जाते हैं वो मैंने आपको बता दिया, 210 लीटर का बूट स्पेस। नीचे आपको जो स्पेयर व्हील मिलता है जो कि सेम साइज़ का, तो यहाँ कॉस्ट कटिंग नहीं करी गई है। 15 इंच का मिलता है, one eighty five seventy R fifteen. इसको एक्सेस कैसे करना है वही एस यू वाला। यहाँ पे आपको जो है एक टूल किट दी जाती है जो कि अभी रखी हुई है, और उसको जो है यहाँ की साइड आपको लगानी है, एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है तो नीचे आ जाएगी, फिर उसको निकालना है और फिर क्लॉकवाइज उसको जो घुमा देना है तो आपकी जो है टायर ऊपर आ जाएगा। तो बहुत इजी है, जिनको, जिनके पास एस यू है उनको पता है वो कैसे करना है। ऊपर ट्रिम दी गई जिसकी वजह से पार्ट कोई एक्सपोज नहीं है। अब जो है इस गाड़ी के रियर डोर के बारे में बात कर लेते हैं। बाकी उससे पहले ये बताता हूँ, 25 साल के अंदर टाटा ने 50 लाख गाड़ी बेच दी है, जो कि अगेन काफ़ी बढ़िया है। 1998 टू 2023। रियर डोर की अगर मैं बात करूँ, रियर डोर का आपको कुछ ये मिलता है। यहाँ पे आपको डुअल टोन ट्रिम मिल जाती है। यहाँ पे जो है लाइट ग्रीन दे रखा है टायर पे डिज़ाइन में, चार स्पीकर आपको मिल जाते हैं और अपना जो है एक लीटर बॉडी की स्पेस आपको मिल जाती है। ट्विटर की प्लेस में आपको यहाँ मिलते हैं, बट आपको ट्विटर नहीं मिलते हैं, ठीक है। सिक्सटी फोर्टी का कोई ऑप्शन नहीं है, एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको रियर सीट पर नहीं मिलते, ना ही आपको जो है कोई भी आर्मरेस्ट मिलता है। कंफर्ट की बात करूँ तो भाई अच्छा खासा लेग स्पेस मिल रहा है आपको, खुद ही देख सकते हो। थाई सपोर्ट भाई वो तो एक नंबर है, मतलब यार आप पंच ले लो या फिर टियागो ले लो या फिर भाई नेक्सॉन ले लो, अंडर थाई सपोर्ट ना हो एक नंबर मिलता है। और बैक सपोर्ट भी काफ़ी अच्छा खासा मिल रहा है। हेड रूम भी आपको जो है ठीक ठाक मिल रहा है, एक्स्ट्रा से थोड़ा सा यार कम है इसका। बाकी भाई अब एक्स्ट्रा का क्या होगा मेरे को भी नहीं पता, क्योंकि भाई सीएनजी के अंदर ये गाड़ी अच्छी खासी बिकने वाली है। तो जिन लोगों को भाई ये गाड़ी चाहिए ना जल्दी, तो कमेंट सेक्शन में डीलरशिप का नंबर है, कांटेक्ट कर लेना, जल्द से जल्द आपको जो गाड़ी अवेलेबल हो जाएगी। बाकी दो आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं, यहाँ पे आपको जो स्पेसिंग दे रखी है, ठीक है। अब जो इस गाड़ी के फ्रंट डोर के बारे में बात कर लेता हूँ, उससे पहले की के बारे में बता देता हूँ। फ्लिक की मिलती है, लॉक अनलॉक बूट ओपन का बटन दे रखा है। यहाँ पर आपको जो है दूसरी की बेसिक ही मिलने वाली है।
यहाँ पर आपको dual tone trim, 90 degree angle door, umbrella holder आपको मिल जाता है, एक litre body space, speaker grill और दो ट्वीटर भी आपको जो मिल जाते हैं इसके अंदर। पियानो ब्लैक फिनिश में आपको डोर हैंडल दे रखा है। हाइट एडजस्टेबल सीट आपको नहीं मिलती, सीएनजी का स्विच आपको दे रखा है जो कि यहाँ से आप जो कन्वर्ट कर सकते हो। और ऑटोमेटिक हेडलाइट्स, ऑटोमेटिक वाइपर्स इसके अंदर नहीं आते। पियानो ब्लैक फिनिशिंग आपको यहाँ भी दे रखी है एसी वेंट पे। ग्रीन फिनिशिंग आपको यहाँ मिल जाती है, यहाँ भी आपको जो ग्रीन फिनिशिंग दे रखी है। ठीक है, इसे करते हैं पीछे और यहाँ देखते हैं भाई, यहाँ पर कुछ लेआउट इसका है। इसका जो डैशबोर्ड है ना, काफ़ी अच्छा खासा आपको मिल जाता है। आप देख सकते हैं तीन टोन के अंदर आपको मिल रहा है। यहाँ पे मैट ब्लैक, यहाँ पे जो है ग्रेश, यहाँ पे आपको जो पियानो ब्लैक फिनिश, यहाँ पे आपको जो टेक्सचर मिलता है, जिसके से ऑल ओवर ना काफ़ी अच्छा खासा आपको डैशबोर्ड मिलता है। एक्स्ट्रा से ज़्यादा मेरे को उसका जो है अपना डैशबोर्ड बढ़िया लगता है। बाकी क्लस्टर के बारे में बात कर लेते हैं, उसके बारे में हम भी आगे बात करेंगे। यहाँ पर के जो भी रहेगा पहले इसके बारे में बात करते हैं, एक चीज़ ख़त्म करते हैं, इसे आंधी को भी बंद करते हैं और यहाँ आते हैं। तो आपको ऑल न्यू क्लस्टर मिलता है जिसमें आपको आरपीएम मीटर यहाँ, यहाँ पे आपको जो है एम आई डी, यहाँ पे आपको जो है सी एन जी गेज, यहाँ पर आपको जो है फ्यूल गेज दिया रखा है, जो कि ये रहने वाला है। Distance to empty trip eight trip भी आप सब देख सकते हैं। डिस्टेंस टू एम्प्टी जो है सिर्फ और सिर्फ आपको पेट्रोल के अंदर दिखाएगा, सी एन जी के अंदर आपको नहीं दिखाने वाला। बाकी आप ये देख सकते हैं। ठीक है, स्टेयरिंग आपको टिल्ट मिल रहा है, टेलीस्कोपिक आपको नहीं मिलता। बाकी यहाँ पे आपको जो है सेटन सिल्वर और इसकी बात करूँ सेवन इंच का डिस्प्ले मिलता है जो कि फोर स्पीकर ट्यूटर के साथ में आता है, पावर्ड बाय हरमन है। अच्छा खासा आपको जो साउंड सिस्टम मिलता है इस गाड़ी के अंदर। पियानो बैक फिनिशिंग, हज़ार लाइट का बटन, ऑटोमेटिक एसी नहीं मिलता, आपको Manual मिलता है। यहाँ पर आपको यूएसबी पोर्ट, ट्वेल्व वाट का आउटपुट, यहाँ पे space, five speed manual gear box, यहाँ पे आपको स्पेस दे रखी है, यहाँ पे आपको स्पेस, हैंड ब्रेक, दो कप होल्डर की स्पेस। फ्रंट सीट की बात करूँ, अच्छी खासी कंफर्टेबल और कुशनी सीट दे रखी है, फैब्रिक सीट आपको मिल जाती है। और ये अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको अच्छा खासा स्पेस दे रखा है, कोल्ड और कोई लैंप नहीं मिलता आपको। कोल्ड ऐसा वेंटी मिरर की बात करें आपको दिया गया है, माइक आपको मिल जाता है। और यहाँ अगर मैं बात करूँ तो आपको लैंप दे रखा है जो कि हेलोजन के अंदर और छोटा सा है भाई। टाटा सौ, दो सौ, पाँच सौ, हज़ार भी ले लो फालतू, इसे चेंज कर दो भाई, इस गाड़ी के अंदर अच्छा नहीं लग रहा बिल्कुल भी। I R में आपको डे नाइट दे रखा है इस गाड़ी के अंदर। बाकी यहाँ पे आपको टिकट होल्डर मिलता है ड्राइवर साइड पे। डैशबोर्ड की बात करूँ, डुअल टोन आपको डैशबोर्ड मिलता है, अच्छा खासा आपको डैशबोर्ड मिलता है जो कि ये रहने वाला है। अब जो इस गाड़ी के सेफ्टी फीचर्स की बात करूँ तो भाई A B S, E B D, dual airbag इस गाड़ी के अंदर आते हैं। कॉर्नरिंग स्टेबिलिटी कंट्रोल भी आपको जो मिल जाता है इस गाड़ी के अंदर, जो कि काफ़ी अच्छा खासा फीचर है। वारंटी की बात करूँ तो भाई वारंटी मिलती है आपको तीन साल एक लाख किलोमीटर की आपको जो वारंटी मिल जाती है। बेस्ट पार्ट क्या है कि भाई कंपनी फिटेड सीएनजी लेने का कि भाई आपको कोई भी टेंशन नहीं है, गाड़ी के अंदर कोई भी प्रॉब्लम होती है, कुछ भी आती है, कोई वार्निंग लाइट्स आती है या फिर कुछ भी होता है तो भाई कंपनी उसे ठीक करेगी। आफ्टर मार्केट में क्या होता है कि भाई कोई सुनवाई नहीं होती, कुछ नहीं होती, गाड़ी के अंदर कुछ हो जाए या फिर आग लग जाए, कुछ हो जाए, ऐसा कुछ भी मतलब कोई सुनवाई नहीं होती। बट कंपनी फिटेड में आपको कुछ ऐसा नहीं मिलता। सारे सेफ्टी प्रिकॉशंस लेने के बाद ही जो है कंपनी इसके अंदर सीएनजी लगाती है, तो कोई दिक्कत आपको आने नहीं वाली। तो वही मैं तो हमेशा ये कहता हूँ कि भाई go for company fitted CNG.
बाकी सीएनजी का स्विच आपको यहाँ मिलता है। और जो है इस गाड़ी के अगर मैं इंजन की बात करूँ तो इंजन आपको जो है इस गाड़ी के अंदर ये मिलता है, आपको 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन मिलता है, जो कि सीएनजी के अंदर 72 से 73 bhp की पावर प्रोड्यूस करता है और 102 एनएम का टॉर्क। टॉर्क काफ़ी अच्छा खासा मिल जाता है इसके अंदर, जो कि इस सेगमेंट में किसी गाड़ी के अंदर नहीं मिलता। B S six phase two के अंदर रेडी है तो भाई अच्छा खासा आपको जो है मतलब रिफाइंड इंजन मिलता है। माइलेज की बात करूँ तो भाई 16 से 17 सिटी के अंदर हाईवे आपको जो है 22 से तेज़ आराम से मिल जाएगा इस इंजन से सीएनजी के अंदर। बाकी डिपेंड करता है आप जो किस तरीके से गाड़ी चलाते हैं। और सबसे बढ़िया बात है ये सिंगल ईसीयू मिलता है इस गाड़ी के अंदर सीएनजी में, जिसकी वजह से पावर में आपको कोई भी लैग महसूस नहीं होगा। चाहे आप पेट्रोल में चलाएं चाहे आप उसको सीएनजी के अंदर चलाएं, आपको एक जैसी पावर मिलने वाली है। सीएनजी आपको यहाँ मिलती है, बैटरी आपको यहाँ मिलती है और कुछ एबीएस यूनिट ही है। ऊपर आपको इंसुलेशन मिलती है जिसकी वजह से कोई पार्ट एक्सपोज नहीं है। और पेट्रोल के अंदर ये 88 पीएस की पावर प्रोड्यूस करता है और 115 एनएम का टॉर्क। और एक चीज़ और दिखाऊं, punch के अंदर ना आपको जाली भी मिलती है अंदर की साइड, जिसकी वजह से भाई चूहे नहीं आने वाली, तो भाई यहाँ भी ख्याल कर रखा है। तो ये है आपकी Tata Punch CNG adventure rhythm pack. Comment section में ज़रूर बताना कि आपको ये गाड़ी कैसी लगी। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। टिल then bye, take care, ध्यान रखें अपना।